नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Sports Fact में। मैं हूं अजय ठाकुर। ipl 2022 की तैयारियां अपने चरम पर है। उससे पहले 12 और 13 फरवरी को mega auction होने हैं और mega auction में कई खिलाड़ी हैं जिन पर बहुत मोटी रकम उन पर बोली लगाई जाएंगी और बहुत सारे खिलाड़ी ऐसे हैं जो बहुत ज्यादा डिमांड में होंगे। फिर चाहे भारतीय गेंदबाज हो, भारतीय बल्लेबाज हो, विकेट कीपर हो, विदेशी खिलाड़ियों, कुछ टीमों को कप्तान की भी जरूरत है, तो कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं जो कप्तानी मटेरियल वाले हैं, उन पर बहुत बोली लगाई जाएंगी। कुल मिलाकर देखें तो mega auction वाले दिन कई खिलाड़ी हैं, उनकी किस्मत पलटने वाली है। तो इन सब के इतर कुछ ऐसे खिलाड़ी भी हैं जिनका वक्त जो है वो खत्म हो चुका है। ऐसा लगता है कि अब उनको कोई खरीदार नहीं मिलेगा। इस वीडियो में हम आपको तीन ऐसे भारतीय खिलाड़ियों के बारे में बताएंगे जिनकी गिनती एक समय दिग्गज खिलाड़ियों में होती थी, लेकिन अब ipl 2022 से पहले जो mega auction होना है 12 और 13 फरवरी को, उनमें उस इवेंट में इन तीनों भारतीय खिलाड़ियों पर कोई भी टीम दिलचस्पी नहीं दिखाएगी। तो वीडियो की शुरुआत करते, इस लिस्ट की शुरुआत करते। इस लिस्ट में सबसे पहला नाम है kedar jadhav का। ipl 2017 kedar jadhav के लिए बहुत अच्छा रहा था, जहां उन्होंने आरसीबी के लिए 143.54 की स्ट्राइक रेट से 267 रन बनाए थे। हालांकि उसके बाद अगले 4 सीजन उन्होंने कुल मिलाकर 29 मैचों में 303 रन बनाए और उनका स्ट्राइक रेट भी बहुत चर्चा का विषय रहा है। और पिछला कुछ वक्त जो kedar jadhav के लिए रहा है उसके मुताबिक ये कहा जा सकता है कि kedar jadhav को इस बार कोई खरीदार ना मिले। लिस्ट में दूसरा नाम है ishant sharma का। टीम इंडिया के स्टार तेज गेंदबाजों में शुमार ishant sharma. ishant sharma ने पिछले 13 सालों में 6 ipl टीमों के लिए खेला है। ishant sharma ipl इतिहास में सबसे ज्यादा विकेट चटकाने वाले 38वें गेंदबाज हैं। ishant sharma के नाम 73 विकेट्स दर्ज है। हालांकि पिछले कुछ वक्त में उनके लिए फिटनेस एक समस्या रही है, जिसके मद्देनजर टीमें उनके नाम को लेकर चर्चा नहीं करने वाली है। और लिस्ट में सबसे लास्ट में जो नाम है, जो सबसे चौंकाने वाला नाम है, वो है murali vijay का। murali vijay ipl इतिहास के सबसे सफल खिलाड़ियों में से एक रहे हैं। ipl इतिहास की अगर हम उनकी बात करें तो 106 मैचों में 2619 रन उनके नाम दर्ज हैं। वो ipl इतिहास के उन चुनिंदा बल्लेबाजों में से एक है जिनके नाम एक से ज्यादा शतक दर्ज है। उनके अगर हम शतक और अर्धशतकों के रिकॉर्ड की बात करें तो 2 अर्धशतक उनके नाम दर्ज है, तो वहीं पर 13 बार उन्होंने 50 प्लस का स्कोर बनाया है 2018। लेकिन लेकिन पिछला कुछ वक्त murali vijay के लिए भी काफी खराब रहा है। अगर हम पिछले कुछ सीजन की बात करें तो 2018 में विजय ने सिर्फ एक मैच खेला था, 2019 में उन्होंने सिर्फ 2 मैच खेला था, 2020 ipl सीजन में उन्होंने सिर्फ 3 ipl मैच खेले थे और पिछले सीजन तो वो हिस्सा भी नहीं ले पाए थे, पिछले इस सीजन एक भी मैच नहीं खेल पाए थे। तो murali vijay के लिए पिछला कुछ जो वक्त रहा है उसको देखते हुए कहा जा सकता है कि murali vijay भी इस बार उनको कोई खरीदार ना मिले। तो इस वीडियो में हमने आपको 3 ऐसे भारतीय खिलाड़ियों के बारे में बताए जिनको कि इस बार mega auction में कोई खरीदार नहीं मिल सकता है, नहीं मिलेगा। आपकी इस वीडियो पर क्या राय है? क्या आपके पास भी किसी खिलाड़ी का नाम है जो आपको लगता है कि उन पर भी कोई टीम इंटरेस्टेड नहीं होगी, mega auction में उनको भी खरीदार नहीं मिलेगा? आप अपनी राय हमें कमेंट के जरिए जरूर बताइए और ऐसे ही अपडेटेड खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Sports Fact.